प्याज की कीमतों में आ रही तेजी को देखते हुए सरकार ने हाल ही में निर्यात शुल्क हटाए जाने के बाद खुदरा कीमतों में आए उछाल के मद्देनजर थोक बाजारों में बफर स्टॉक से बिक्री बढ़ाकर प्याज की कीमतों पर अंकुश लगाने की कोशिश तेज कर दी है। उपभोक्ता मामलों की सचिव निधि खरे ने 22 सितंबर को कहा था कि केंद्र ने दिल्ली और अन्य प्रमुख शहरों के थोक बाजारों में अपने बफर स्टॉक से प्याज निकालना शुरू कर दिया है। सरकार की योजना पूरे देश में सब्सिडी वाले प्याज की खुदरा बिक्री की है। सरकार ने 10 दिन पहले प्याज पर 550 डॉलर प्रति टन का न्यूनतम निर्यात मूल्य हटा दिया था। खरे ने कहा, निर्यात शुल्क हटाने के बाद हमें कीमतों में उछाल का अनुमान था। चार दशमलव सात लाख टन के बफर स्टॉक और खरीफ की बुआई के बढ़े हुए रकबे के साथ हमें उम्मीद है कि प्याज की कीमतें नियंत्रण में रहेंगी। सरकार समूचे भारत में पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की रियायती दर पर प्याज की खुदरा बिक्री बढ़ाने की योजना बना रही है। इनमें उन शहरों पर ध्यान अधिक दिया जा रहा है जहां कीमतें राष्ट्रीय औसत से अधिक हैं। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार 22 सितंबर को दिल्ली में प्याज की खुदरा कीमत पचपन रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो एक साल पहले की समान अवधि में अड़तीस रुपये प्रति किलोग्राम थी। मुंबई तथा चेन्नई में कीमतें क्रमश अट्ठावन रुपये और साठ रुपये प्रति किलोग्राम तक पहुंच गई हैं। सरकार दिल्ली और अन्य राज्यों की राजधानियों में मोबाइल वैन और भारतीय राष्ट्रीय सहकारी उपभोक्ता महासंघ एनसीसीएफ तथा भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन महासंघ नेफेड की दुकानों के जरिए 5 सितंबर से 35 रुपये प्रति किलोग्राम की दर से प्याज बेच रही है। प्याज की बढ़ी हुई कीमतों से जहां एक और ग्राहक परेशान हैं, वहीं दुकानदारों का व्यापार भी धीमा पड़ गया है। लोग प्याज खरीदने से कतरा रहे हैं। नवरात्रि के बाद प्याज की डिमांड और भी अधिक होने वाली है, जिससे प्याज के दाम और भी बढ़ने की उम्मीद लोग कर रहे हैं। वहीं व्यापारियों का कहना है कि लोकल प्याज की कमी है। अधिकांश प्याज नासिक से आ रहा है। होलसेल में पचास रुपए किलो से अधिक दाम चल रहा है, जिस कारण दुकानदार पचपन से साठ रुपए प्रति किलो प्याज बेचने पर मजबूर हैं। Bureau report, Market Times TV.